फ्रेंड्स, कल भोपाल समाचार में खबर आई ओबीसी आरक्षण के संबंध में, जो कि पिछला जो अभी सुनवाई थी उसके बारे में ही था, लेकिन इसमें थोड़ा सा विस्तार से समझाया गया है। भोपाल समाचार ऑनलाइन समाचार है, समाचार पत्र है, और इसमें जो हेडिंग है वो है 27 परसेंट ओबीसी आरक्षण, हाईकोर्ट ने अंतिम सुनवाई से पहले जवाब मांगे। एमपी न्यूज़, ओबीसी आरक्षण अंतिम सुनवाई से पहले हाईकोर्ट ने सबसे जवाब मांगे। मध्य प्रदेश की कमलनाथ सरकार द्वारा लागू किए गए 27 परसेंट ओबीसी आरक्षण के मामले में हाईकोर्ट ने अंतिम सुनवाई से पहले जितनी भी याचिकाओं में जवाब पेश नहीं हुए हैं, 19 April से पहले जवाब पेश करने के लिए कहा है। 19 April को मध्य प्रदेश में 27 परसेंट पिछड़ा वर्ग आरक्षण पर अंतिम सुनवाई होगी। तो कोर्ट ने जिन लोगों ने भी जवाब पेश नहीं किए हैं उनसे यही बोला है कि 19 April से पहले जवाब ज़रूर पेश करें ताकि अंतिम सुनवाई हो पाए। लेकिन इसमें कोर्ट को सिर्फ आदेश नहीं निकालना चाहिए, स्ट्रिक्ट आदेश भी निकालना चाहिए कि अगर जवाब पेश नहीं हुए तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस तरह का जब आदेश निकलेगा तभी लोग जवाब पेश करेंगे टाइम पर। और क्या है इसमें, 27 परसेंट ओबीसी आरक्षण दावे और दलीलें। जबलपुर निवासी असिता दुबे सहित अन्य 29 की ओर से याचिकाएं दायर कर कहा गया है कि राज्य सरकार ने वर्ष 2019 में ओबीसी आरक्षण 14 फीसदी से बढ़ाकर 27 फीसदी कर दिया, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा साहनी वाले फैसले में स्पष्ट किया है कि आरक्षण 50 फीसदी से अधिक नहीं हो सकता। सुप्रीम कोर्ट ने 9 सितंबर 2020 को महाराष्ट्र सरकार द्वारा दिए गए 50 परसेंट से अधिक आरक्षण को निरस्त कर दिया है। इसके बावजूद ओबीसी आरक्षण 14 से 27 कर दिए जाने से आरक्षण की सीमा 50 परसेंट को पार कर गई है। वहीं ओबीसी एडवोकेट वेलफेयर एसोसिएशन की ओर से भी याचिका दायर कर 27 फीसदी ओबीसी आरक्षण का समर्थन किया गया। सरकार 14 फीसदी का लाभ नहीं दे रही है। याचिकाकर्ताओं जो कि ओबीसी वेलफेयर एसोसिएशन की ओर से तर्क दिया गया है कि पूर्व आदेश के चलते सरकार ओबीसी वर्ग को 14 परसेंट का लाभ नहीं दे रही है, क्योंकि कोर्ट हमेशा बोल चुकी है, कोर्ट ने बोला है कि 14 परसेंट के हिसाब से आप जो भी प्रोसेस किया जा सकता है काम, उसको आप करें। 27 परसेंट पर कोर्ट ने रोक लगाई है, लेकिन 14 परसेंट को नहीं रोका है। तो फिर 14 परसेंट जो लोग हैं उसमें आ रहे हैं उनको लाभ क्यों नहीं दे रही है सरकार? सरकार की ओर से भी आग्रह किया गया है कि फ़िलहाल ओबीसी आरक्षण 14 फीसदी से अधिक कर बढ़ाए गए आरक्षण को हाई कोर्ट के अंतिम निर्णय के अधीन किए जाने पर विचार किया जाए। कोर्ट ने इन आग्रहों पर अगली सुनवाई पर विचार करने के निर्देश दिए।
याचिकाकर्ताओं की ओर से अधिवक्ता आदित्य संघी, ब्रह्मोन्द्र पाठक व हस्तक्षेपकर्ता की ओर से अधिवक्ता रामेश्वर पी सिंह, विनायक शाह ने पक्ष रखा। राज्य सरकार की ओर से अतिरिक्त महाधिवक्ता आर के वर्मा हाजिर हुए। तो ये आपके लिए खबर थी कि हाई कोर्ट ने 19 April से पहले पहले जिन लोगों ने भी जवाब पेश नहीं किए हैं कोर्ट में, उनसे जवाब मांगे हैं ताकि अंतिम सुनवाई सुचारू रूप से हो पाए। तो दोस्तों, यही आपके लिए न्यूज़ थी, अपडेट थी। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, thank you so much.